एक महिला सब इंस्पेक्टर जिसका नाम होता है किरण राव, जो कि 30 साल की है, रात को एक पार्टी से लौटती है और नशे में धुत थी, क्योंकि उसको शराब पीने की आदत भी थी और वह ज़्यादातर पार्टियों में जब जाया करती थी तो वह शराब पी लिया करती थी। जैसे ही वह नशे में धुत होकर घर पर लौटती है तो उसका नौकर दरवाज़ा खोलता है और जैसे ही दरवाज़ा नौकर खोलता है तो वह अंदर आती है और अपने नौकर का कॉलर पकड़कर अपने बेडरूम में उसको ले जाती है। नौकर बार बार कहता है, मैडम आप क्या कर रही हो, मैडम आप क्या कर रही हो। उसके बाद दोस्तों वह बेडरूम में ले जा करके नौकर से कहती है कि जाओ म्यूजिक चला दो, अब हम दोनों संबंध बनाएंगे और जिससे कि शोर ना आए इसलिए म्यूजिक को थोड़ा तेज़ चलाना। अब यहाँ पर म्यूजिक चला दिया जाता है और वह नौकर के साथ पूरी रात भर संबंध बनाती है। जब रात गुजर जाती है तो वह जब उसकी आंखें खुलती हैं तो वह अपने आप को नग्न पाती है, बैठी होती है और वह एकदम से अपने नौकर को बुलाती है, कहती है कि तुमने मेरे साथ क्या किया। नौकर कहता है, मैडम आपने ही तो कहा था, आप ही तो मुझे पकड़कर अपने बेडरूम में ले गई थी। तो उसके बाद दोस्तों वह जो मैडम होती है वह अपने ऊपर पछताने लगती है। दरअसल दोस्तों इस मैडम का नाम होता है किरण राव, जो कि अपने माँ बाप की इकलौती संतान है और वह बारहवीं में पढ़ती थी, बहुत ही पढ़ने लिखने में होशियार थी। उसके पिता किसान थे, माँ उसकी गृहस्थी चलाती थी, यानी कि होममेड थी। अब जो किरण राव होती है वह Andhra Pradesh के रंगारेड्डी ज़िले में रहने वाली थी। पढ़ाई लिखाई में जैसे होशियार थी तो सभी टीचरों की चहेती थी और खेलकूद में भी खूब नाम उसने कमाया था। दोस्तों यहाँ पर क्या होता है, जब वह पढ़ रही थी तो उसका एक लड़के से अफेयर हो जाता है और उसके साथ वह प्रेम प्रसंग में पड़ जाती है। वह थोड़ा सा चंचल स्वभाव की थी। एक लड़के के साथ प्रेम प्रसंग में पड़ जाती है, लेकिन उसका मन नहीं भरता उस लड़के से। फिर वह दूसरे लड़के के साथ प्रेम प्रसंग करती है और उसके साथ भी संबंध बनाती है। अब उसको प्रेम प्रसंग करने का और संबंध बनाने का चस्का लग जाता है, शौक चढ़ जाता है। अब तो स्कूल के अंदर ही उसके दूसरा बॉयफ्रेंड बनता है, फिर तीसरा बॉयफ्रेंड बनता है, फिर चौथा, फिर पांचवा, इसी तरह से कई लड़कों के साथ उसके संबंध हो जाते हैं। इस बात की खबर उसके माँ बाप को लगती है। माँ बाप सोचते हैं कि चलो इसने बारहवीं क्लास पास कर ली है, अब इसकी शादी ही करवा देते हैं क्योंकि यह तो नाम बदनाम करवा रही है। लेकिन जैसे ही माँ बाप शादी की कहते हैं तो वह माँ बाप से शादी करवाने के लिए मना कर देती है और कहती है कि मुझे कुछ बनना है जीवन के अंदर। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया, वह पढ़ने लिखने में बहुत ही होशियार थी। माँ बाप से वह शादी करने के लिए मना कर देती है तो माँ बाप करते भी क्या, वह और इंतज़ार करते हैं कि शायद ये सुधर जाएगी और ज़िंदगी में कुछ बन जाएगी। अब दोस्तों बारहवीं होने के बाद वह police का फॉर्म भरती है और तैयारी करने में जुट जाती है और किस्मत उसकी ऐसी थी कि उसका सिलेक्शन police में हो जाता है। वह ऑफिसर बन जाती है, टू स्टार ऑफिसर, यानी कि सब इंस्पेक्टर वह बन जाती है। अब दोस्तों वह सब इंस्पेक्टर बन चुकी थी, उसकी पोस्टिंग रंगारेड्डी ज़िले में ही हो गई थी, यानी कि होम टाउन में उसका जो पोस्टिंग का मैटर था वहीं पर आ गया था।
लेकिन अब उसकी आदत तो स्कूल टाइम से ही ख़राब थी, पोस्टिंग तो उसकी हो चुकी थी, अफसर भी बन चुकी थी, लेकिन जो अंदर की आदतें हैं वो जाती नहीं है। ऐसा ही इस लड़की के साथ होता है, उसकी आदत जाती नहीं है। उसको एक ड्राइवर मिलता है गाड़ी पर, तो गाड़ी चलाता है ड्राइवर। अब वह ड्राइवर के साथ ही निन्मटक्का करने लगती है और ड्राइवर के साथ उसके अवैध संबंध बन जाते हैं। दोस्तों, ड्राइवर के साथ रहती है जब तक तो ठीक है, लेकिन एक बार अब ड्राइवर की पोस्टिंग दूसरी जगह हो जाती है तो अब यहाँ पर यह लड़की अकेली रह जाती है। अब अकेली और अकेलापन, तन्हाइयाँ इसको काटने लगती हैं, तो यह अपने स्टाफ में ही एक दूसरे अफसर के साथ अफेयर करने लगती है, उसके साथ अफेयर में जुड़ जाती है, संबंध वगैरह बनाती है और उसके बाद एक और किसी अफसर से संबंध बनाने लगती है। तो अब इसका स्टाफ में भी इसकी बदनामी होने लगती है कि यह तो इस तरह की औरत है, इस तरह की औरत है। अब इसकी जब बदनामी होती है और सभी लोगों को ज़्यादातर पता लग जाता है, तो इसके माँ बापों को भी पता चलता है। तो इसका पिता कहता है कि इसकी शादी करवा देते हैं, इससे अच्छा है कि अपने घर पर रहेगी और बदनामी नहीं होगी। अब उधर जो लड़की है किरण राव, यह भी ऊब गई थी तरह तरह के लोगों के साथ घूमते फिरते। यह भी मन मन में सोचती है कि अगर मैं शादी करवा लूँगी तो फिर किसी की कोई बदनामी भी नहीं होगी, पति घर पर रहेगा, उसके साथ खूब मौज मस्ती करूँगी। तो अब की बार यह अपने माँ बाप को कहते हैं, एक तरह से कह देती है कि अब आप मेरी शादी करवा सकते हो। इसके जो माँ बाप होते हैं इसके लिए लड़का ढूंढते हैं और इसके लिए एक लड़का ढूंढा जाता है जिसका नाम होता है बालकृष्ण, और वह इंजीनियर था और अच्छा खासा कमाता था। अब उसके साथ इसकी शादी बड़े धूमधाम से की जाती है। शादी बड़े धूमधाम से हो जाती है। उसके बाद ये अपने पति के साथ सुहागरात मनाने के लिए कमरे में जाती है। रात भर जब ये दोनों एक साथ रहते हैं तो अब इस लड़की किरण राव को पता लगता है कि जो उसका पति है वो उसको खुश नहीं कर पा रहा है। वह अपने पत्नी से, पति से खुश नहीं हुई थी। अब वह बहुत परेशान थी। छः महीने तक वह कुछ नहीं करती है, ना ही किसी और के मुंह लगती है और वह इसी तरह से चलती रहती है। सोचती है शायद उसका पति उसको खुश कर पाएगा, लेकिन छः महीने गुजर जाते हैं, उसका पति उसको अच्छी तरह से खुश नहीं कर पाता है। तो अपने पति से बोल ही देती है कि तुम इलाज क्यों नहीं करवाते, हर चीज़ का इलाज है, तुम इलाज करवाओ। और कहीं ना कहीं पति को भी लग रहा था कि वह अपनी पत्नी को खुश नहीं कर पा रहा है, तो वह इलाज स्टार्ट करवा देता है। लेकिन दोस्तों, इन चीज़ों के इलाज एकदम से नहीं होते हैं, बहुत टाइम लगता है। अब ऐसा ही उस पति के साथ होने वाला था। अब वह भी अपना इलाज करवाने लगता है और कई बार वह एक एक हफ्ते तक घर से बाहर रहा करता। उसकी ड्यूटी ही कुछ इस तरह से थी और घर के अंदर किरण राव अकेली रहा करती थी। दोस्तों, पति इलाज करवाने लगता है, लेकिन फिर जो किरण राव है उसके तन बदन को तन्हाइयाँ और अकेलापन काटने लगता है, क्योंकि उसने तो स्कूल टाइम से ही मौज मस्ती की थी और अब ऐसी बंदिशों में वह नहीं रह सकती थी। खूब कोशिश कर रही थी घर में रहने का, लेकिन वो रह नहीं पा रही थी। अब दोस्तों, यहाँ पर क्या होता है, एक बार कुछ चोर एक दुकान का ताला तोड़ते हुए उनको police पकड़ लेती है। उनको किरण राव जाकर दबोच लेती है और उनमें से एक चोर उसके हाथ लग जाता है जो कि 25 साल का था, जिसका नाम था श्रीधरन।
अब उसको वह जेल में डाल देती है, लेकिन उसको कोई छुड़ाने के लिए नहीं आता है। और जो श्रीधरन होता है वह कहता है कि मेरा कोई भी नहीं है मैडम, मुझे छोड़ दो, मजबूरी में चोरी की है। लेकिन जब उसको कोई छुड़ाने नहीं आता है लॉकअप में, तो जो मैडम होती है किरण राव, वह अंदर ही अंदर कुछ सोचने लगती है। उस चोर से कहती है तुम क्या करते हो? तो श्रीधरन कहता है मैं कुछ भी नहीं करता हूँ मैडम, बस ऐसे ही इधर उधर घूमता हूँ। तो किरण राव कहती है मैं तुम्हें जॉब दे दूँ तो कैसी रहेगी? अब जो लड़का होता है श्रीधरन, वह कहता है मैडम मुझे यहाँ से निकालो, मैं किसी की भी जॉब करने के लिए तैयार हूँ। अब किरण राव उसे निकालती है और अपने घर पर वह नौकर रख लेती है और अपने पति से कहती है कि तुम बाहर रहते हो, घर का काम भी करना पड़ता है, मैंने एक नौकर रख लिया है। पति को इस बात से कोई दिक्कत नहीं थी। नौकर अब घर के अंदर था। अब नौकर तो घर के अंदर था, वह अपने पाँव और हाथ उस नौकर से दबाती थी क्योंकि उसके मन में तो कुछ और ही चल रहा था। अब उसका पति घर था, अभी वह नौकर से कुछ कह नहीं रही थी। अब उसका पति एक हफ्ते के लिए घर से बाहर जाता है। घर पर नौकर था और खुद किरण राव थी, ये दोनों अकेले थे। अब एक दिन किरण राव किसी पार्टी में जाती है और पार्टी में एंजॉय करते करते उसको बारह बज जाते हैं और बारह बजे वह नशे में धुत होकर घर लौटती है। दरवाज़ा उसका नौकर खोलता है जिसको उसने लॉकअप से छुड़ाया था। जैसे वह दरवाज़ा खोलता तो उसके कॉलर को पकड़कर वह बेड पर ले जाती है और कहती है कि म्यूजिक को तेज़ कर दो क्योंकि शोर बहुत होता है। अब नौकर म्यूजिक तेज़ कर देता है, इन दोनों के रात भर संबंध बनते हैं। अब दोस्तों जब तक उसका पति नहीं आता तब तक इन दोनों के रोज़ संबंध बनने लगते हैं। अब आठ दिन गुजर जाते हैं तो अब किरण राव का पति आ जाता है। अब वह अपने पति के साथ रहती है, लेकिन उसका पति तो एक दो घंटे उसके साथ संबंध बनाता, लेकिन उसके बाद जो किरण राव है उसको तो रात रात भर संबंध बनाने की आदत सी जो लग गई थी। अब जब उसका पति सो जाता तो थोड़ी देर के लिए वह नौकर के पास चली जाया करती। इसी तरह से मामला अब यहाँ पर लगातार चलने लगता है। एक दिन क्या होता है, रात का समय था और उसके पति को रात को पेशाब लगती है और जब वह आंखें खुलती हैं उसकी तो देखता है साइड में उसकी पत्नी किरण राव नहीं है, वहाँ से वह गायब है। वह उसको ढूंढता हुआ इधर उधर कमरों में देखता है तो नौकर के साथ उसकी पत्नी लगी पड़ी है नग्न होकर के। दोस्तों यह देख करके उसके पति को, जिसका नाम होता है बालकृष्ण, उसको बहुत बुरा लगता है और वह अपनी पत्नी को तब तो कुछ नहीं कहता है, लेकिन जैसे ही सुबह होती है तो अपनी पत्नी से कहता है कि तुम जो कर रही हो यह ठीक नहीं है। लेकिन उसकी पत्नी किरण राव उल्टा उसको चुप कर देती है कि तुम तो किसी लायक हो नहीं और मैं एंजॉय करना चाहती हूँ और मुझे भी तुम रोकते हो, तुम पहले लायक बन जाओ फिर मैं कहीं नहीं जाऊँगी। यह बात उसके पति को बहुत बुरी लगती है और वह अपने खून के से घूंट को पी कर रह जाता है। अब उसके बाद क्या होता है दोस्तों, उसके पति को बुरा तो लग गया था, थोड़ा झगड़ा होता है। अब उसका पति आठ दिन के लिए, पंद्रह दिन के लिए फिर से अपनी जॉब पर चला जाता है, लेकिन अब की बार उसके पति को तो पता था कि घर के अंदर मुझसे पीछे क्या होगा, तो उसका सारा ध्यान घर की तरफ ही था, लेकिन वह कुछ कर नहीं सकता था। अब पीछे से वही बात जो यहाँ पर किरण राव होती है वह अपने नौकर के साथ रोज़ रात को संबंध बनाती।
अब तीन चार दिन गुजर जाते हैं पति को गए हुए, तभी क्या होता है दोस्तों, तीन लोग उनके घर में घुसते हैं और किरण राव अपने नौकर के साथ संबंध बना रही थी। वह तीनों लोग घर के अंदर घुसते हैं और इन दोनों के ऊपर फायरिंग कर देते हैं। किरण राव को गोली कंधे में लगती है और नौकर की वहीं पर मौत हो जाती है और वह तीनों लोग घर में से कुछ चोरी वगैरह करते हैं, कुछ गहने चुरा लेते हैं, कुछ पैसे चुरा लेते हैं और वहाँ से फरार हो जाते हैं। दोस्तों, यह मामला बहुत ही पेचीदा था। उसके बाद police में रिपोर्ट की जाती है और इन दोनों को हॉस्पिटल पहुंचाया जाता है। तो वहां पर नौकर की तो मौत हो चुकी थी, लेकिन मैडम अभी बच गई थी, उसके कंधे में गोली लगी थी। अब जब यहाँ पर पूछताछ होती है तो police सीसीटीवी कैमरे वगैरह खंगालती है, लेकिन कोई क्लू इनको नहीं मिलता है। तभी दोस्तों क्या होता है, कुछ दिन गुजर जाते हैं, नौकर बेचारा बेमौत मारा गया था। कुछ दिन गुजरने के बाद उन चोरों में से एक चोर कहीं किसी ज्वेलरी की दुकान पर किसी गहने को बेच रहा था, जो गहना उस घर से चुराया था। अब वह जो सुनार होता है, ज्वेलर्स होता है, वह police के पास फ़ोन कर देता है कि साहब यहाँ पर कोई चोरी के सामान को बेच रहा है। तो police वहाँ जाती है और उस लड़के को पकड़ लेती है। दोस्तों, उस लड़के को पकड़ा जाता है और उससे पूछा जाता है तुमने यह चोरी कहाँ पर की है, तो वह सारी बात बता देता है कि हमने चोरी किरण राव मैडम के मैडम के यहाँ पर की थी, उनको गोलियों से भी भूना था और वहीं से हमने यह सारी चीज़ें चुराई हैं। अब police पूछती है कि तुम्हें किसने कहा था चुराने के लिए और उन पर गोलियां क्यों चलाई तुमने, तो वह चोर बताता है कि हमें किरण राव के पति ने ही तीन लाख की सुपारी दी थी। दोस्तों, यह बात वह जो चोर कहता है तो तुरंत किरण राव के पति, जिसका नाम होता है बालकृष्णन, उसको पकड़ा जाता है, उसको जेल में डाल दिया जाता है। जैसे ही वह जेल में डाला जाता है, तकरीबन उसके ऊपर केस वेस चलाए जाते हैं, तो आठ महीने के बाद वह जेल से जमानत पर निकलता है। लेकिन दोस्तों, जमानत पर जैसे ही वह निकलता है तो कोई अनजान गाड़ी उसको उड़ाकर चली जाती है और आज तक भी पता नहीं है उसको किसने रोड पर अनजान गाड़ी से उड़ाया था। इधर जो मैडम होती है किरण राव, वह नौकरी छोड़ करके किसी अनजान शहर में जाकर बस जाती है, अपने आप को दुनिया से छुपा लेती है। तो दोस्तों, यह कहानी बड़ी ही रोचक है। ऐसे ऐसे किस्से समाज के अंदर और देश दुनिया के अंदर हो जाते हैं जिन पर यकीन करना बहुत मुश्किल होता है, लेकिन लोगों के भीतर क्या-क्या चलता रहता है इसके बारे में कोई नहीं बता सकता। आप यहाँ पर जो भी कुछ कहना चाहते हैं इस घटना के बारे में अपनी राय कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं और लोगों के साथ शेयर कर सकते हैं। अगला प्रोग्राम मैं जल्दी फिर से लेकर आऊँगा, तब तक आप खुश रहें, सावधान रहें। जय हिंद, जय भारत।